अजीब है ये पब जी की दुनिया ना यहाँ गल्फेंड की याद आती है ना गल्फेंड की बातों की अच्छरों से मत मारो मेरे आशिक को अच्छरों की स्कॉर में एक बंदे की गैरंटी ले सकतो होगा कि कभी-कभी ऐसी सिचुएशन आती है कि तीनों जो लोग हैं वह रिवाइब कंडिशन में आ जाता है लेगिन अकेला बंदा सबको रिवाइब दे देता है गेम जीता जात आई कभी कभीन होता है जिसे हम 10 पार रिवाइव्स फर्वो हमें एक वार करने के लिए किसी की जरुडड़ हमें ब्यार करने के लिए किसी की जरुरत नहीं हमारी तो रातों की नीन और दिन का चैन पपजी नहीं उड़ा के रखा है पपजी से एक चीज तो सीखने को मिली है के नजर हटाओगे तो कोई भी आके ठाँ कर जाएगा ठाँ कर दो तेरी वो मीठी मीठी बातें मुझे आज भी आदाती है अरे शुक्र है उस पपजी का जो तेरे दिये हुए जखमों पर मरहम लगाती है किसी ने मुझसे पूछा कि जो लड़के पपजी खेलते हैं क्या वो कुछी को धोका नहीं देते मैंने कहा कि जो लड़के पपजी हेलते हैं वो कभी किसी के साथ ताहीं पास नहीं कर सुनो पपजी से एक बात सीख लो पपजी से एक बात सीख लो जब तक जिन्दा हो सब साथ हैं मैं मैं फिल में पैठूगा जरूर मगर पीऊंगा नहीं मेरा गम मिटा दे इतनी श़राब की उफाद नहीं रहम खामुच पे अब और ना बदराम कर लोग सिर्फ कपड़े उतारगा जानते हैं मुहबबत के नाम नजाने कितने लड़कों को समाला है पब जी ने जो तूटकर बिखर गहे थे उन्हें उठना सिखाया है पब जी ने हमाना ये लग थोड़ी बुरी है पर जो हसना भूल गहे थे उन्हें हसना सिखाया है पब जी ने इश्क में मुझे लगता है कि शायद इतनी तो सिद्दद चाहिए यार पब जी खेलते समय मैंने तुम्हारी कॉल उठा ली अब तुम्हें इस लड़के से और कितनी महुप पर चाहिए ये सोना बाबु जानू हम पब जी वालों से ना हो पाएगा क्योंकि हमें पता है उनका मैसेज हमारे गेम के बीच में आएगा दोस्त हमारे ऐसे है जो मरने के बाद भी सताएंगे पब जी का भूत इतना सवारा उपर जो यमराज से भी चिकन डिनर मंगवाएंगे पब जी भी बड़ी कमाल की चीज़े यार ना तो गलफेंड की याद आती है ना उसकी बातों की और ना उसके जुटे बादों की